वन विहार कालोनी के युवक से रंगदारी छह लाख रुपे नहीं दिये तो कार में की तोड़ फोड कोतवाली थाने में तीन नामजद के खिलाफ मुकदमा दर्ज चुरु शहर की वन विहार कालोनी के एक युवक से रंगदारी करने का मामला सामने आया है रूपिय नहीं देने पर तीन बदमाशों ने पंखारोड पर उसकी गाड़ी में लाठी सर्यों से तोड़ फोड वे मार पीट की पीडित की रिपोर्ट पर कोतवाली थाने में तीन नामज़द लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है कार में हुई तोड़ फोड का वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है कोतवाली थानादिकारी अर्विंद भार्दवाज ने बताया कि वन विहार कालोनी के 29 वर्षे भूने शर्मा ने रिपोर्ट दी कि जब वहें पंखार रोड पर जा रहा था तो एक सफेद रंग की बोलेरों में परतिभानगर निवासी अमित सिंग रतनगर निवासी सुनेंदर शर्मा तता परतिभानगर निवासी सुनील खंडेल वालने बोलेरों से उसकी कार को टक्कर मारी तता लाठी सरियों से कार म तोड़ फोड की रिपोर्ट में बताया गया कि उसे जान से मारने के लिए उन्होंने मार पीट की और गाड़ी से नीचे उतारने का भी प्रयास किया महले के लोगों के आने पर तीन आरोपी महां से गाड़ी सहीद फरार हो गए रिपोर्ट में बताया गया कि पिछले 10-15 दिन से तीनों उससे 6 लाख रुपे की रंगदारी कर रहे हैं उसके मोबाइल पर वाटसअप कॉल करके और रुपे मांग रहे हैं रुपे नहीं देने पर जान से माने की धमकी दी जा रही है गटां के बाद अमित सिंग बनना वे करशन शर्मा ने अपने वाटसअप स्टेटस पर धमकी बरेलेजे में लिखा कि अभी तो ट्रेलर है फिलम बाकी है बहराल कोतवाली थाना पुलिस ने सुरेंदर शर्मा और सूनिया अमित सिंग बनना और करशन खंडेलवाल के खिलाफ आई पी सी के दारा 323, 341, 336, 427, 384, 383 और 143 में मुकदमा दर्जकर जाँ शिरू कर दी है पुलिस आरोपियों की तलाश कर रही है